तुरई या झींगा, ये सब्ज़ी सबको पसंद नहीं आती है खाने में, लेकिन अगर इसे कुछ अच्छे तरीके से बनाया जाए तो ये सब्ज़ी ज़रूर पसंद आएगी। तो आज मैं आपको एक ऐसा नया तरीका बताने वाले, वाली हूँ जो आपने आज से पहले नहीं देखा होगा। और तुरई की सब्ज़ी आपको इतनी अच्छी लगेगी कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप तुरई की सब्ज़ी खा रहे हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रीति और yummy Food And Recipes में आपका स्वागत है। तो ये देखिए, मैंने ली है आधा किलो तुरई। ये एकदम कच्ची ताज़ा तुरई है और ताज़ा तुरई से ही यही सब्ज़ी बहुत अच्छी बनेगी। तो ये तुरई जो मैंने ली है, सबसे पहले हम इसके ऊपर के हिस्से को काटेंगे। तुरई खाना देखिए, इस क्या होता है ना कि तुरई में बहुत ज़्यादा मिनरल्स होते हैं और तुरई की सब्ज़ी में पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। तो इसलिए इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाइए और ये हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी रहती है। तो देखिए, सबसे पहले मैंने ऊपर के इसके जो आगे और पीछे के टुकड़े हैं उसे काट कर अलग कर दिया है और अब मैं इसे छीलूँगी। मैंने एक पिलर की हेल्प से इसके ऊपर के छिलके को पूरे अच्छे से उतार दिया है और छिलके उतार करके हम इसे अच्छे से धो करके वॉश कर लेंगे। तो इससे क्या होगा कि जो छिलके की गंदगी है वो बिल्कुल उतर जाएगी। और ये ऊपर का हिस्सा है ना, इससे हल्का सा आप टुकड़ा काट कर ज़रूर चख लें, ये तीथी तो नहीं है। अगर तीती हो तो आप उसे साइड कर दें, क्योंकि झींगे क्या होते हैं, कई बार तीती होती है और हमारी पूरी सब्ज़ी ख़राब हो जाती है। तो इसलिए इसको चखना बहुत ज़रूरी है। और अब देखिए, अब मैंने लिया है ये ग्रेटर, और इस ग्रेटर के मोटे वाले हिस्से से, जो ग्रेटर में जो मोटा साइड का हिस्सा होता है, उससे हम इस तुरई को घिस लेंगे। सारी तुरई को घिस करके हम इसे पहले इसका एक घिसा हुआ हिस्सा पूरा रेडी कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए, इसको लंबे लंबे लच्छों में हम, मोटे मोटे लच्छों में हम घस रहे हैं। तो इस तरह से देखिए, धीरे धीरे ज़रूर घसें, क्योंकि तुरई बहुत सॉफ्ट होती है। अगर हम ज़्यादा प्रेशर से घसेंगे तो ये टूट जाएगी और फिर मोटे मोटे टुकड़े निकल जाएंगे। तो बस इस तरह से आसानी से धीरे धीरे हम कस करके सारी तुरई हम इसी तरह से घिस लेंगे। तो ये देखिए, मैंने एक तुरई घिस ली है और बाद बाकी और जो मेरी चार तुरई है वो भी मैं घिस लेती हूँ। तो इस तरह से देखिए, ये सारा मैंने घिस करके रेडी कर लिया। अभी इस तुरई में बहुत पानी है, हम इसका कुछ पानी नहीं निकालेंगे, हम बिल्कुल इसको एज इट इज़ बनाएंगे। तो ये देखिए, ये सारी तुरई है ना, अब हम इसे एक बोल में डाल देंगे। तो मैंने ये जो तुरई देखिए, आप देख सकते हैं कितने मोटे मोटे लच्छे निकले हैं इसके। तो इस तरह का मैंने एक बॉल ले लिया है, या फिर आप कोई भी कटोरा ले लीजिए और उसमें इस सारी तुरई को डाल दीजिए। तो बस ये इस तरह से हम सारी तुरई इसमें डाल देंगे और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो ये तुरई देखिए मैंने बोल में निकाल ली है सारी, और अब इसमें हम मसाले ऐड कर रहे हैं। तो मसालों में मैंने लिया है लाल मिर्च का पाउडर लगभग आधे चम्मच, आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर लिया है, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर लिया है, साथ में लिया है इसमें हम नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। लगभग नमक कम ही डालिए क्योंकि तुरई सूख करके बहुत ज़्यादा कम हो जाती है और नमक बहुत तेज़ हो जाएगा। और आधा चम्मच जीरा और आधी चम्मच ही अजवाइन डाल दी है। और इसी में हम इसके साथ हम डालेंगे तीन बड़े चम्मच बेसन के।
नॉर्मल घर का जो चना का बेसन है वो हमने इसमें डाला है। तो तीन चम्मच मैंने बेसन इसमें डाल दिया है और बेसन डाल करके अब हम इसे हाथों से ही खूब अच्छे से मिलाएँगे ताकि तुरई का जो पानी है ना वो बेसन सोख कर ले। साथ में थोड़ी धनिया पत्ती मैंने डाल दी है कि धनिया पत्ती ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। तो बस इसी तरह से देखिए, इस तरह से इसे हाथ से मसलते हुए इसका हम एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। इसे हम ये ध्यान रखना है कि खूब गीला ना हो। अगर आपको लग रहा है थोड़ा गीला है तो आप इस जगह पर थोड़ा बेसन और भी मिक्स कर दे सकते हैं। तो ये देखिए मेरा पेस्ट बिल्कुल रेडी है। तो अब हम इसके फ्राई करे हुए पकौड़े बनाएंगे। तो आज हम बनाएंगे तुरई के kofte, जो कि बहुत ही खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए मैंने पैन में तेल गर्म होने को चढ़ा दिया है। जब तेल खूब अच्छे से तेज़ गर्म हो जाए तो फ्लेम को इस टाइम कर दीजिए मीडियम, और आप चम्मच की सहायता से या फिर हाथ से या फिर इसके बॉल्स बना करके इसके हम सारे पकौड़े तल लेंगे। तो बस इसी तरह से देखिए मैंने सारे एक बार में चम्मच से मैंने थोड़ी थोड़ी दूरी पर ये डाल दिए हैं और फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखेंगे, मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे तलेंगे। इसे क्या होगा कि बेसन हमारा अच्छे से सिक जाना चाहिए और तुरई तो इतनी सॉफ्ट है कि वो तुरंत ही सिक जाएगी और ऊपर की लेयर क्रिस्पी और अंदर में ये एकदम बिल्कुल सॉफ्ट रहेंगे। बस इसी तरह के पकौड़े हमें बनाने हैं। तो पहले जब ये एक साइड से अच्छे से सिक जाए, इनका कलर थोड़ा चेंज हो जाए तो फ्लेम को फिर हम करेंगे तेज़। और इसे हम देखिए अब मैंने इसे एक तरफ से टर्न कर दिया है और दूसरी तरफ से भी हम इसी तरह से इसे गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये पकौड़े कितने अच्छे कलर आ चुके हैं इन सब में। तो इसी तरह से हम ये एक बैच हम पहले सेक लेंगे। तो ये देखिए हमारे पकौड़े दूसरी तरफ से भी सेक करके रेडी हो चुके हैं। तो अब मैं इसे जब ये खूब अच्छे से सिक जाएंगे ना, इनमें कलर बहुत अच्छा आ जाएगा, तो मैं इसे एक झंझरे की हेल्प से इसे बाहर निकाल लूँगी। तो मैंने देखिए एक स्ट्रेनर लिया है और स्ट्रेनर से इस तरह से मैं सारे पकौड़े तेल झाड़ते हुए इसे बाहर की ओर मैंने एक प्लेट में निकाल लिए हैं। इसी तरह से हम दूसरा बैच भी तल लेंगे। इसे बिल्कुल हल्के हाथों से तले ताकि कि पकौड़े डालते समय टूटे नहीं और नहीं तो तेल में बिखर जाएंगे और फिर इसे हमें संभालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इस तरह देखिए कितने अच्छे पकौड़े बनकर के रेडी हो चुके हैं। इसे आप स्नैक्स की तरह भी खा सकते हैं। ये बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं और इनका टेस्ट भी बहुत ही लाजवाब लगता है। मैंने एक ट्राई किया था इसलिए मुझे बहुत अच्छे लगे थे ये चाय के साथ खाने में। तो इस तरह से देखिए आप अंदर से बिल्कुल ये सॉफ्ट है और अच्छे से पक चुके हैं और ऊपर में एकदम अच्छे से क्रिस्पी लेयर है। तो इस तरह से हमारे सारे kofte रेडी हैं। तो अब मैं इसे साइड रख देती हूँ और इसकी ग्रेवी बनाती हूँ। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल गरम होने के लिए डाल दिया है। मेरी चम्मच छोटी थी इसीलिए मैंने इसमें तीन चम्मच डाला है, लेकिन अगर नाप से देखेंगे तो दो बड़ा चम्मच तेल होगा। और इसमें मैंने डाल दिया आधा चम्मच जीरा, वन फोर टीस्पून राई और वन फोर टीस्पून हींग पाउडर।
इस तरह से इन तीनों चीज़ों को पहले हम अच्छे से चटकने देंगे। जब अच्छे से ये भुन जाएँगे, इन मसालों में क्रैकल की आवाज़ आने लग जाएगी तो उस टाइम हम इसमें डालेंगे दो बड़ा प्याज। दो बड़े प्याज को मैंने फ़ाइन बारीक चॉप कर लिया है, काट करके ही मैंने प्याज डाला है। और अभी हम और मसाले ऐड करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम प्याज को हल्का सा कलर चेंज होने तक पहले भून लेंगे। तो ये देखिए इसमें हल्का सा कलर, ये देखिए आप देख सकते हैं एक मिनट भूनते ही इसमें हल्का सा गुलाबी सा कलर अनट्रांसपेरेंट हो चुके हैं, प्याज में हल्का सा गुलाबी सा कलर आ गया है। तो इस तरह से देखिए इसे चलाते हुए पहले हम भून लेंगे ताकि इसका पानी सूख जाए। तो आप देख सकते हैं इसका कलर देखिए कितना अच्छा कलर हो चुका है, इसमें हल्का सा कलर चेंज हुआ है। तो इस टाइम मैं डाल दे रही हूँ इसमें दो हरी मिर्चों को लंबा लंबा मैंने काट लिया है और इसके बीजों को निकाल दिया है। तो इस तरह से देखिए हरी मिर्च आज हम पीस कर नहीं देंगे, बल्कि हमने स्लिट करके हरी मिर्च को डाला है। और इसके साथ ही मैं डाल रही हूँ एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। अब इन सभी चीज़ों को डाल करके हम खूब अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पहले हम इसे भूनेंगे। जब तक प्याज का कलर बिल्कुल गोल्डन ना हो जाए और ये हरी मिर्च और लहसुन भी इसके साथ में पक जाएँगे तो इनका टेस्ट भी इसमें आ जाएगा। तो देख सकते हैं आप प्याज बिल्कुल गोल्डन हो चुकी है, एकदम अच्छे से प्याज भून चुकी है। तो अब सूखे मसाले ऐड करते हैं। तो मैंने आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, इसके साथ ही आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है और अब मैं डाल रही हूँ इसमें आधी चम्मच के लगभग धनिया पाउडर। बस मसालों में हम यही ऐड करेंगे और इन मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। मसाले मुझे ज़्यादा नहीं डालने हैं क्योंकि हम तुरई की सब्ज़ी बना रहे हैं और तुरई हमने ऑलरेडी पहले मसाले दे करके पहले पकौड़े इसके बना लिए हैं, तो ग्रेवी में हम मसाला नहीं देंगे ज़्यादा। तो बस देखिए अब मसाला एक मिनट भूनने के बाद इसमें मैंने डाल दिया है दो मीडियम साइज़ के टमाटर की प्योरी। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने मिक्सी में ब्लेंड कर लिया था और इसकी प्योरी को अब हम डालकर तेल अलग होने तक अब हम इसे भूनेंगे। इसे बिल्कुल चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर भूनें ताकि मसाले भी ना जलें और टमाटर की प्योरी भी भुन जाए और सारी जो जो हमने प्याज भी डाली है ना, वो सारे अच्छे से एकदम इसमें मिक्स हो जाए। तो आप देख सकते हैं प्याज बिल्कुल गल चुकी है और टमाटर भी तेल छोड़ने लगा है। तो बस देख आप एक, एकदम ग्रेवी, हमारी ग्रेवी का मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब इस टाइम मैं डाल रही हूँ इसमें दो चम्मच मखाने का पाउडर। मेरे पास ताल मखाने का पाउडर रोस्ट करके ताल मखाना को मैंने पाउडर बना के रखती हूँ, वो पाउडर था, अगर आपके पास है तो आप इसे डाल सकते हैं, अदरवाइज़ मूंगफली का पाउडर हो तो वो भी डाल सकते हैं और अगर वो भी ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये सब्ज़ी ऐसे भी अच्छी बन जाएगी, लेकिन डालने से क्या होता है ना कि थोड़ा ग्रेवी में इसका टेक्सचर थोड़ा गाढ़ा बना जाता है, इसलिए मैंने इसे डाला है। और डाल करके बस अब हम इसे एक मिनट भूनेंगे और भुनने के बाद ये देख सकते हैं आप कितना अच्छा मसाला में ये मिक्स हो चुका है, अलग से लग नहीं रहा है। तो अब ये जब मसाला एकदम कढ़ाई से सेपरेट होने लगा है तो इस टाइम मैं इसमें डाल दे रही हूँ एक बड़ा ग्लास भर के पानी। अब हमें इसकी पतली ग्रेवी बनानी है, तो एक गिलास भर के मैंने पानी डाल दिया है, जिससे क्या है कि हमारा भी देखेंगे आप बिल्कुल एकदम पतली ग्रेवी, पानी जैसी ग्रेवी लगेगी, लेकिन धीरे धीरे ये बिल्कुल गाढ़ी हो जाएगी और कोफ्ते में सारी तरह से सोक हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल एक उबाल आने लगा है। जब इसमें खूब अच्छे से ये उबलने लग जाए, एकदम ग्रेवी में खूब अच्छा उबाल आ जाए, तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक।
नमक ग्रेवी के स्वाद के अनुसार ही डालें, क्योंकि हमने कोफ्तों में ऑलरेडी नमक डाल चुकी हूँ मैं तो सिर्फ ग्रेवी के लिए जितनी ज़रूरत हो उतना ही नमक इसमें डालें। ज़्यादा होने से पूरी ग्रेवी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और इसमें मैंने डाल दिया एक चम्मच कसूरी मेथी को हाथ से क्रश करके अच्छे से मैंने पाउडर बना रखा था, वो पाउडर मैंने इसमें डाल दिया है। अब उसे डाल करके अब मैं डाल रही हूँ घर की फ्रेश मलाई। एक बड़ा चम्मच फ्रेश मलाई को हाथ से अच्छे से इसे सॉरी इस चम्मच से मैंने बीट कर लिया है और इस मलाई को मैंने इसमें अच्छे से इसमें पोर कर दिया है। और इसे डाल करके मिलाने के बाद अब आप देख सकते हैं ये ग्रेवी बिल्कुल लग रही है ना होटल जैसी। आप कहीं से भी नहीं बोल सकते कि सिर्फ टमाटर और प्याज की ग्रेवी है, इसमें हमने कोई काजू कुछ भी नहीं डाला है। तो ये देखिए कितनी गाढ़ी और कितनी क्रीमी टेक्सचर इस ग्रेवी का आ चुका है। तो ये ग्रेवी अब आपको लगेगी एकदम कि होटल वाली। आप इसमें किसी भी तरह के कोफ्ते या फिर कुछ भी बढ़िया देकर के सब्ज़ी बनाएंगे तो वो सब्ज़ी आपकी बहुत टेस्टी लगेगी। ये एक तरह से कहा जाए तो बेसिक ग्रेवी है, इसमें आप कुछ भी डाल करके इसकी सब्ज़ी बना सकते हैं। तो ये देखिए ग्रेवी एकदम अच्छे से उबलने लगी है, ग्रेवी में खूब अच्छा उबाल आ चुका है। तो अब मैं इसमें थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल दे रही हूँ और ये जो कोफ्ते हमने बना रखे थे ना वो सारे कोफ्ते हम इसमें डाल देंगे। और कोफ्ते डाल करके हम इसे अच्छे से उबाल आने तक पहले हम पकाएंगे। ये देख से अब मैंने कोफ्ते धीरे धीरे करके मैं डाल रही हूँ तो देखिए ग्रेवी इसमें उबाल ऑलरेडी एकदम चल रहा है, इसमें एकदम उबाल आ ही रहा है। तो बस एक बार हम इसे चला देंगे खूब अच्छे से। और अब आप देख सकते हैं ग्रेवी की सब्ज़ी हमारी कोफ्ते की बिल्कुल रेडी है। लेकिन अभी हम इसे थोड़ा सा और पका लेंगे ताकि कोफ्ते में ग्रेवी का टेस्ट अच्छे से अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाए और ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी भी हो जाए। तो इसके लिए मैंने दो से तीन मिनट हम इसे ढककर पकाएंगे। तो मैंने इसका ढक्कन लगा दिया है और दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर इसे पका लिया है। तो ये देख सकते हैं आप दो से तीन मिनट बाद जब मैं ढक्कन हटाऊंगी ना इसका, तो देखिए अब आप देखिए ग्रेवी कोफ्तों में एब्जॉर्ब हो चुकी है और कोफ्ते एकदम कितने सॉफ्ट हो जाएंगे, एकदम कोफ्ते एकदम बिल्कुल लगेंगे मार्केट जैसे। और खाने में ये सब्जियाँ जब आप खाएंगे ना तो आप कोई भी नहीं बोल सकता कि ये आपने झींगे से बनाई है या फिर तुरई के कोफ्ते ही खाने में इतने टेस्टी लगेंगे। तो इसके साथ मैंने घर पर फ्राइड राइस बनाए थे, तो उस फ्राइड राइस के साथ मैंने इन कोफ्तों की सब्ज़ी को सर्व किया है। आप इसे रोटी के साथ भी खा सकते हैं, इस सब्ज़ी को ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, साथ में कमेंट करके भी बताइए कि सब्ज़ी आपको कैसी लगी और आपने इसे घर में ट्राई किया या नहीं। और अगर मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नई नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए। और वीडियो में अगर कुछ भी कमी लगी हो तो प्लीज़ आप मुझे भी बताइए कि आप अगर इसमें मैं क्या चेंज और कर सकती हूँ। और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।